दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार के लोगों को अब बाहर जाकर नहीं करना पड़ेगा काम, नीतीश सरकार लगाने जा रही है यह उद्योग। जी हां, बिहार के लोगों को काम की तलाश में अब प्रदेश के बाहर का रुख नहीं करना पड़ेगा। प्रदेश के लोगों के लिए बिहार में ही उन्हें काम देने के लिए बिहार सरकार योजना बना रही है। बिहार के उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन ने कहा कि राज्य में टेक्सटाइल एवं लेदर उद्योग को बढ़ावा देने के लिए एक विशेष कार्य योजना तैयार की गई है और जल्द ही टेक्सटाइल एवं लेदर नीति लाई जाएगी। मंत्री हुसैन ने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि बिहार को टेक्सटाइल्स एवं लेदर उद्योग का हब बनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि बांग्लादेश टेक्सटाइल का हब हो गया है और इंडियन कंपनी भी यहीं से कपड़ों का निर्माण करा रही है। साथ ही उन्होंने बताया कि सरकार ने कोरोना काल में बिहार लौटे मजदूरों का सर्वे कराया है, जिसमें सबसे अधिक कपड़ा निर्माण कार्य से जुड़े लेबर पाए गए हैं। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन सरकार में समस्तीपुर जिले के उद्योग धंधे को विकसित करने के लिए 304 करोड़ 38 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट आया है, जिसमें जिले के गोसपुर गोरसना में 130 करोड़ बहत्तर लाख रुपए की लागत सीमेंट फैक्ट्री एवं बाजितपुर में 16 करोड़ की लागत से कोल्ड स्टोरेज का निर्माण कार्य शामिल है। अगली बड़ी खबर, राज्य भर के डॉक्टर चार घंटे बंद करेंगे ओपीडी सेवा, 18 जून को बाबा रामदेव के खिलाफ देशव्यापी विरोध। जी हां, देश भर के डॉक्टर के साथ साथ बिहार के डॉक्टर भी 18 जून को चार घंटे के लिए ओपीडी सेवा बंद करेंगे। दरअसल योग गुरु बाबा रामदेव की तरफ से एलोपैथी के खिलाफ की गई टिप्पणियों के विरोध में डॉक्टरों ने चार घंटे तक ओपीडी सेवा बंद करने का फैसला किया है। डॉक्टर बाबा रामदेव के खिलाफ विरोध जता रहे हैं। आपको बता दें कि 18 जून की सुबह साढ़े आठ बजे से लेकर दोपहर साढ़े बारह बजे तक के सभी एलोपैथिक डॉक्टर ओपीडी सेवा नहीं देंगे। अगली बड़ी खबर, पटना के सड़कों पर निकले सीएम नीतीश का बिहार में फीडबैक के आधार पर अनलॉक टू पर निर्णय लेंगे। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि अभी लॉकडाउन खत्म हुआ है, नाइट कर्फ्यू जारी है, कुछ प्रतिबंध लगाए गए हैं, लोगों को सुविधाएं दी जा रही है, लोग गाइडलाइन का पालन करते हुए मास्क पहनेंगे तो यह उनके हित में होगा। अभी एक सप्ताह के लिए अनलॉक किया गया है, आगे का निर्णय सभी से मिले फीडबैक के आधार पर लेंगे। एक बार फिर हम निकलेंगे और अनलॉक वन का जायजा लेंगे।
अगली बड़ी खबर, बिहार में छह माह तक की सजा होगी माफ, जेल से रिहा होंगे कैदी, कोर्ट के आदेश पर अमल करेगी सरकार। जी हां, बिहार की जेलों से अधिकतम सजा काट चुके सजा अब तक कैदियों को रिहा किए जाने की योजना है। कैदियों को अधिकतम छह माह तक की सजा माफ कर जेल से रिहा किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के बाद पिछले दिनों पटना हाईकोर्ट के जज अश्विनी कुमार सिंह, गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव चैतन्य प्रसाद और जेल आईजी मिथिलेश मिश्रा की कमेटी ने उच्च स्तरीय बैठक में यह फैसला लिया है। साथ ही आपको बता दें कि केंद्रीय एजेंसी से जुड़े मामले, आतंकवाद, मनी लॉन्ड्रिंग, भ्रष्टाचार, महिला और बाल अपराध, आर्म्स एक्ट, राष्ट्रीय सुरक्षा, आर्थिक धोखाधड़ी, एसिड अटैक केस के साथ टाटा पोटा, यूपीए, पोक्सो जैसे विशेष कानून के तहत गिरफ्तार या सजायाफ्ता कैदियों को इस छूट के दायरे में बाहर रखा गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार स्टेट कोऑपरेटिव बैंक ने असिस्टेंट पोस्ट के लिए परीक्षा तिथि की घोषित। जी हां, Bihar state cooperative bank limited ने असिस्टेंट पोस्ट के लिए परीक्षा तिथि घोषित कर दी है। इसके अनुसार 10 जुलाई 2021 को परीक्षा आयोजित की जाएगी। बीएससीबी ने इस संबंध में आधिकारिक वेबसाइट पर एक नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसमें परीक्षा तिथि तारीख की जानकारी दी गई है। अब ऐसे में परीक्षा में शामिल होने वाले उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि आधिकारिक वेबसाइट bscb.co.in पर जाकर नोटिफिकेशन को चेक कर सकते हैं। आपको बता दें कि बीएससीबी के अनुसार पाटलिपुत्र, गोपालगंज, सासाराम, भागलपुर, आरा, बेतिया, औरंगाबाद, नवादा, सीतामढ़ी, रोहतास, पूर्णिया सहित ग्यारह जिलों के केंद्रीय सहकारी बैंकों में असिस्टेंट के पदों पर नियुक्ति की जाएगी। अगली बड़ी खबर, बिहार सरकार ने प्रारंभिक शिक्षक पात्रता परीक्षा बी टेट की वैधता को सात साल से बढ़ाकर आजीवन किया, शिक्षा विभाग ने निकाला आदेश। जी हाँ, बिहार सरकार ने बिहार प्रारंभिक शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि बी टेट पास करने वाले अभ्यर्थियों को बड़ा तोहफा देते हुए उनके प्रमाण पत्र की वैधता को सात साल से बढ़ाकर आजीवन कर दिया है। यानी जिसने एक बार भी यह परीक्षा पास कर ली है उन्हें नौकरी के लिए कभी दोबारा परीक्षा नहीं देनी होगी। गौरतलब है कि केंद्र सरकार ने टीईटी के सर्टिफिकेट की वैलिडिटी को सात साल से बढ़ाकर आजीवन कर दिया है। केंद्र के उसी फैसले के आलोक में बिहार सरकार ने भी ये आदेश जारी किया है। इससे लाखों अभ्यर्थियों को बड़ी राहत मिलेगी। अगली बड़ी खबर, गंगा नदी की कोरोना जांच शुरू, दूसरी लहर में शव मिलने के बाद संक्रमण की आशंका पर टेस्टिंग। जी हां, पहली बार देश की सबसे बड़ी नदी गंगा का कोरोना टेस्ट किया जा रहा है। गंगा नदी में जिस तरह कोरोना की दूसरी लहर के दौरान बहते हुए शव पाए गए, उसके बाद यह आशंका जताई जा रही थी कि कहीं गंगा नदी के पानी में तो कोरोना वायरस नहीं फैल चुका है। इस आशंका को देखते हुए अब गंगा नदी के पानी का सैंपल लेकर उसका आरटीपीसीआर टेस्ट कराने की शुरुआत हो गई है। आपको बता दें कि गंगा नदी के पानी में संक्रमण फैला है या नहीं, इसकी जांच का जिम्मा जल शक्ति मंत्रालय के national mission for clean Ganga में Indian Institute of Technological Research को दिया गया है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में दम तोड़ने लगा है कोरोना। पिछले 24 घंटे में मिले मात्र पाँच सौ छियासठ नए मरीज, कुल आंकड़ा पहुँचा तिरसठ सौ अड़तालीस। जी हाँ, बिहार में कोरोना ने दम तोड़ दिया है। स्वास्थ्य विभाग के ओर से जारी ताजा आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटे में बिहार में कोरोना के मात्र पाँच सौ छियासठ नए मरीज मिले हैं। इसके साथ ही कुल एक्टिव केसों की संख्या घटकर तिरसठ सौ अड़तालीस तक पहुंच गई है। हालांकि अभी भी राजधानी पटना टॉप पर है। पटना में सबसे ज्यादा कोरोना के नए मरीज मिले हैं। पिछले 24 घंटे में राजधानी में 45 नए मरीज मिले हैं। बिहार का रिकवरी रेट अंठानवे प्रतिशत से ऊपर पहुंच गया है। लगातार कोरोना के केस घटने के कारण ही बिहार में करीब एक महीने के बाद अनलॉक किया गया है। अगली बड़ी खबर, मांझी तेज प्रताप की मुलाकात पर सियासी हलचल तेज। अचानक पूर्व सीएम जीतन राम मांझी के आवास पर पहुंचे लालू यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप, बंद कमरे में 40 मिनट हुई बात। जी हां, बिहार के पूर्व सीएम जीतन राम मांझी से मिलने लालू यादव के बड़े बेटे और आरजेडी विधायक तेज प्रताप यादव पहुंच गए। बंद कमरे में दोनों नेताओं ने 40 मिनट तक आपस में बात की। ये मुलाकात बिहार के राजनीति में हलचल पैदा करने के लिए काफी है। जीतन राम मांझी हाल ही के दिनों में जिस तरह से आरजेडी सुप्रीमो लालू यादव के प्रति प्रेम दिखा रहे हैं, उससे साफ लगता है कि उसका मन अब एनडीए से उबने लगा है। मुलाकात के बाद तेज प्रताप यादव और जीतन राम मांझी साथ में बाहर निकले। बाहर निकलते ही मांझी ने कहा कि एनडीए में सब कुछ ठीक है, लालू जी से पुराना पारिवारिक संबंध है। ऐसे में तेज प्रताप जी से शिष्टाचार के तहत मुलाकात हुई है। वहीं तेज प्रताप ने कहा कि हम अंकल से मार्गदर्शन लेने आए हैं, इनसे अक्सर मार्गदर्शन मिलता रहा है। दूसरी तरफ जन्मदिन पर लालू यादव ने दिया पार्टी नेताओं का मंत्र, चिंता मत करिए, जल्द गिरेगी बिहार की एनडीए सरकार। जी हां, अपने चौहत्तरवें जन्मदिन के मौके पर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने अपनी पार्टी के नेताओं को मैसेज दिया है। दिल्ली में मौजूद लालू यादव ने अपने पार्टी के नेताओं को कहा है कि चिंता मत करिए, बिहार की एनडीए सरकार जल्द ही गिरने वाली है। लालू ने आरजेडी के चुनिंदा नेताओं से मुलाकात की है और उन्हें आगे का मंत्र दिया है। आपको बता दें कि लालू यादव से मिलने के बाद आरजेडी के राष्ट्रीय महासचिव श्याम रजक ने कहा कि बिहार की एनडीए सरकार जल्द गिरने वाली है। हालांकि लालू यादव कोई जोड़ तोड़ नहीं करने वाले हैं, लेकिन एनडीए में जो आंतरिक घमासान मचा है उससे सरकार की ज्यादा दिन चलने की कोई संभावना नहीं है। बड़ी खबर, बिहार में अगले 36 घंटे के भीतर आएगा मानसून, कई जिलों में गरज के साथ भारी बारिश की चेतावनी। जी हां, मानसून के बादलों का रुख सूबे की ओर बढ़ रहा है। मौसम की परिस्थितियों के अनुसार अगले 24 से 36 घंटों में मानसून का प्रवेश प्रदेश में सुनिश्चित है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के अनुसार सूबे में बारिश की स्थिति का आकलन जारी है। बारिश की स्थिति अगर मानसून के आगमन के मानक के अनुकूल पाई गई तो बिहार में इसके आगमन की औपचारिक घोषणा कर दी जाएगी।
शनिवार तक तो निश्चित रूप से इसके सूबे में प्रवेश और आंशिक प्रसार के आसार है। मानसून के आगमन के बाद राज्य के कई हिस्सों में गरज के साथ बारिश की चेतावनी जारी की गई है। राज्य में 14 जून तक येलो अलर्ट जारी किया गया है। अगले 24 से 48 घंटों में तीव्र वज्रपात की परिस्थितियाँ बनी रहेगी। कुछ जगहों पर भारी तो कई जगहों पर हल्की बारिश हो सकती है। गौरतलब है कि सूबे में मानसून के पहुँचने का मानक समय 13 जून है। यह पूर्णिया के रास्ते सूबे में प्रवेश करता है। अगली बड़ी खबर, बिहार के बेटियों के लिए अच्छी खबर, इंजीनियरिंग में इसी साल से मिलेगा तैंतीस फीसदी आरक्षण का लाभ। जी हाँ, नीतीश सरकार ने बेटियों को इंजीनियरिंग और मेडिकल में तैंतीस फीसदी आरक्षण देकर एक बड़ा फैसला किया था, लेकिन अब बिहार की बेटियों के लिए एक और अच्छी खबर है। राज्य के इंजीनियरिंग कॉलेजों में छात्राओं को तैंतीस फीसदी आरक्षण का लाभ इसी साल यानी 2021-22 से मिल पाएगा। सरकार ने इसके लिए तैयारी शुरू कर दी है। माना जा रहा है कि जल्द ही कैबिनेट में इस आदेश को जमीन पर उतारने के लिए प्रस्ताव भी लाया जाएगा। कैबिनेट की मंजूरी मिलने के बाद इसे लागू कर दिया जाएगा। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक विधि विभाग प्रस्ताव को तैयार करने में जुटा हुआ है और इसे जल्द ही कैबिनेट की मंजूरी के लिए भेजा जाएगा। अगली बड़ी खबर, पटना जिले के 108 पंचायतों पर बाढ़ का खतरा, एसडीआरएफ की दो कंपनी 14 बोट पटना के लिए रखी गई सुरक्षित, प्रत्येक प्रभावित परिवार को मिलेंगे छह हजार रुपये। जी हाँ, मानसून की आहट से संभावित बाढ़ का खतरा डराने लगा है। प्रशासन की तरफ से बाढ़ से निपटने की तैयारी शुरू कर दी गई है। अब तक किए गए आकलन में पटना के 20 प्रखंडों की 108 पंचायतों पर बाढ़ का खतरा है। उप मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में जिले के पदाधिकारियों और जनप्रतिनिधियों के साथ बाढ़ की तैयारी को लेकर समीक्षा बैठक हुई। अधिकारियों ने बताया कि पटना जिले के 20 प्रखंडों की 108 पंचायतें बाढ़ से प्रभावित होते हैं। इन पंचायतों में अठासी हजार नौ सौ चौसठ परिवार रहते हैं। बरसात के दौरान वर्षा जल पर नजर रखने के लिए प्रशासन की तरफ से 24 वर्षा मापक यंत्र लगाए गए हैं। संभावित बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों के लाभुकों की सूची आपदा विभाग के पोर्टल पर कार्रवाई के लिए जारी कर दी गई है। बाढ़ पीड़ित हर परिवार को छह हजार रुपये की मदद दी जाएगी। प्रभावित क्षेत्र के अभी कुल अट्ठासी हजार नौ सौ चौसठ परिवार की सूची सत्यापन के बाद आपदा पोर्टल पर अपलोड किया जा चुका है। अगली बड़ी खबर, बीजेपी एमएलसी संजय पासवान ने विधान परिषद की समिति से दिया इस्तीफा, सभापति के फैसले से है नाराज। जी हां, बिहार के राजनीतिक गलियारे से इस वक्त बड़ी खबर सामने आ रही है। बीजेपी के विधान पार्षद संजय पासवान ने विधान परिषद की समिति से इस्तीफा दे दिया है। पिछले दिनों बिहार विधान परिषद की समितियों का पुनर्गठन किया गया था। कार्यकारी सभापति अवधेश नारायण सिंह ने समितियों का पुनर्गठन करते हुए सदस्यों को अलग-अलग समितियों की जिम्मेदारी दी थी, लेकिन कार्यकारी सभापति के फैसले से संजय पासवान नाखुश थे और कल ही उन्होंने समिति छोड़ने का फैसला कर लिया। आपको बता दें कि संजय पासवान की नाराजगी इस बात को लेकर है कि उन्हें अनुसूचित जाति से आने के कारण अनुसूचित जाति की समिति का सभापति बनाया गया था।
और अंत की बड़ी खबर, इग्नू ने जुलाई सेशन के लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया की शुरू, ऐसे करें apply. Indira Gandhi national open university ने जुलाई सेशन के लिए ऑनलाइन दाखिले की प्रक्रिया कल यानी 11 जून 2021 से शुरू कर दी है। ऐसे में जो उम्मीदवार इग्नू द्वारा संचालित विभिन्न प्रोग्राम में दाखिल लेना चाहते हैं, वे इग्नू की आधिकारिक वेबसाइट www.ignou.ac.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आज कौन कौन से जिले में बारिश हो रही है। यदि आपके जिले में बारिश हो रही है तो आप हमें नीचे कमेंट करके अपने जिले का नाम जरूर बताएं।